विराट कोली T20 से रिटायर हो गया है रोहित शर्मा भी T20 से रिटायर हो गया है और रविंद्र जड़ेजा के लिए भाई देखो हमारे पास कोई वीडियो तो है नहीं लेकिन उन्होंने ट्विटर पर कह दिया कि वो भी आगे से T20 नहीं खेलेंगे इंटरनेशनल नहीं के लेंगे तो भाई ये तो देखो अब ये हाल होई गया टीम इंडिया का शायद जैसे विराट कोली ने कहा था ये तो ओपन सीक्रेट है कि हमारा ये आखरी T20 वर्ल्ड कप होने वाला था आखरी T20 मैच भी उन्होंने उसको बना दिया में क्या है भविष्य में ये है कि तीन बड़े ऐसे प्लेसे जिनको भरना टीम इंडिया के लिए थोड़ी से मुश्किल तो मिलब साबित होने वाली है बिलकुल और भविष्य में ये भी है कि शायद हार्दिक पंडिया T20 इंटरनेशनल टीम के टीम इंडिया के कप्तान बने लेकिन जो निकट भविष्य है वो है इंडिया वर्सिस जिंबाववे आप देख रहे हो हैं मैं बिलकुल दिखूंगा बहुत बढ़िया भाई साड़े चार बजे से इंडिया में वह मैं शुरू हो जाएंगे बिलक इसमें दो चीजे मैं कहूंगा एक तो यह कि इंडिया की B C टाइप की टीम है तो यह पाकिस्तान नहीं है तो इसलिए हम लोग अपनी में टीम नहीं बेजते हैं दूसरी बात यह है कि आपने बताया साड़े चार बजे अब आप इसको स्टार वार पर ढूंडने मत लग ज कि टीम इंडिया की जो प्लेइंग 11 है वो क्या दिख सकती है इंडिया वर्सिस जिंबाववे के मैचेस में तो बही सबसे बड़ी बात यह है कि तीन खिलाडियों ने रिटारिमेंट लिया और जो तीन बड़े खिलाडी है जो कि T20 टीम में थे वो अभी तक पहले दो मैच के लिए नहीं पहुचे है ये शस्वी जैसवाल जिनकी हेरस्टाइल इस टाइम पर तॉक अफ़ टाउन है यार बनता भी है न अब पीएम साब के पास जा रहे हो वहाँ पर कितने स्पाइक बना के जाओगे मम्मी न कहा के मोधी जी से मिलने जा रहा है सीधी मांग देखन इस वाल के साथ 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 संजू सैमसन भी पहले दो मैचेस में नहीं होंगे पूरे वर्ड कप में खेलने का मोका भाही को मिला नहीं जिम्भावे की जो टीम अनाउंस हुई थी ऐसा लगा था इसमें पांच ओ टीटवंटी खेलेगा लेकिन वहां पर भी पहले दो मैच न तो नहीं जा सकती फाइनल में सब बढ़िया कर दिया लडगे ने सब के पाप दुल जाते हैं वैसे अंकर इंडिया जीथ ग कि आप वैसी दूलगे वह बात भी ठीक कर अच्छा लेकिन अच्छा लेकिन दूबै दूबबैने गासं को कि लिए कि नहीं तो बात करनी है हमें इंडिया की नेक्स T20 टीम की तो भाई नेक्स T20 टीम में ऐसा लगता है कि हार्दिक पंडिया, रिशब पंथ, बूमरा और अरशदीप तो हों गई लेकिन क्योंकि ये जिंबावे की ऐसी सिरीज है जहां पर आपको नेक्स जेनरेशन देखने को मिल सकती है वहां पर हम बात कर लेते हैं शुमन गिल है इस टीम के कप्तान कोच बनेंगे अभी के लिए इस सिरीज के लिए वीवी एस लक्षमन लेकिन शुमन गिल की कप्तानी में अब हम प्लेइंग 11 पर आ जाते हैं अभिशेक और अभिशेक क्योंकि मैंने आपको कहा तो अभिशेक शर्मा क्या अपना डेब्यू करने वाले हैं यह तो होई गाई मतलब अगर टीम में इनको ले लिए अभी तुशारदेश पांटे तो है नहीं कि एकदम से आप सर्प्राइज हो जाओ यह जब आएं तो आपको लग रहे हैं कि भरोसे के साथ आएं और इनको आप ओपनिंग करते वे देख लोगे टीम इंडिया के लिए अब यह देखने वाली बात होगी कि शुमन गिल साथ में आएंगे ओपन करने या फिर जो हम वन डाउन की बात कर रहे थे ये शस्वी रूतुराज गायकवार्ड वो थोड़े बंदी दर दर होगे वो सारे नहीं बंद है न थोड़ा से जुबान पर थोड़ा टाइम लगेगा भी आदेगी आदत पढ़ जाएगी एक तो रोहिज शर्मा वगेरा की इतनी आदत हो रखी है यह और वो बाते मत किया करो लेकिन हम बात कर रहे हैं रुतुराज गायकवार्ड और शुमन गिल लेकिन रुतुराज गायकवार्ड टीम में तो होंगे लेकिन क्या उनको वन डाउन खिलाया जाएगा क्या शुमन गिल सोचेंगे कि नहीं यार मैं कप्तान हूँ मेरे को अगर इस टीम में रहना है तो इस टीम में वो विराट कोली वाला रोल प्ले करना होगा तो मुझे नंबर तीन होना चाहिए वो एक देखने वाली बात होगी लेकिन अभिशेक शर्मा जिनकी हम बात कर रहे थे आई पील में सबसे ज्यादा छक्के उन्होंने लगाए मला क्लासन भी थे जिस टीम में जिस टीम में ट्रेविस हैड भी थे मला पूरे आई पील में तो इतने और आजू तोश को नहीं लेके गए बात उनकी मनलब ठीक है वैलेड बात है बाई सब लोग क्रिकेट देख रहे हैं सब लोगों को लगता है कि आई पील में जो भी परफॉर्म करें सबको आज आना चाहिए एक सीरीज और करा दो पापूहन योगी नहीं से लेकिर बैट्समेन और 6 बोलिंग ऑप्शन के साथ अपनी टीम बनाई चाहे वो सबसे बेस्ट पॉसिबल 11 ना हो लेकिन बैलेंस के मामले में बैस्ट हो ऐसी टीम बनाई गई गई बिल्कुल और वो टीम वर्ड कप भी जीत के लाई तो कहीं ना कहीं शायद आगे जाकर भी अभि 2020 वर्ड कप के अंदर के वहां पर बूम रहा आते हैं तो वह भी लपे घुमारे एक अधा शॉट तो चिपक जाता है बल्कुल और पहले अर्श्दीब ने चिपका दिये और सिराज आके भी भाई सब कुछ नहीं पा रहा था शुरूआत में लेकिन फुल एक्दम भाई सा लेकिन नभवे को पता होना चाहिए कि अंडिया जीत गई है वह भी भी ना पता हो इना कर Mainly और मही खिलता हो के अधि यह वह सटर्फी основ और सब्ढ़न unking प्रफोर अई सिर्पील में भी बढ़ year रही थी और नंबर चार पे इन्होंने अपना कूटा इसलिए भी गाड़ दिये क्योंकि संगागारा साथ उन्होंने यह एडवाइस दी थी इनको कि भाई तुम जब वापस जाओगे असाम के अपनी टीम में भी जब खेलोगे वहाँ पर भी नंबर चार पकड़ कर रखना और सारी अपनी परफॉर्मेंस वहीं पर करना उसके बाए जब यहां पर इतने सालों के बात जब नंबर चार पर इनको लेकर है संगागारा साथ अपने हिसाब से बाइसाब परफॉर्म कर रहा है नंबर चार पर जगह भी है क्योंकि सूर्यकुमार यादव जो की नंबर इससे मारेंगे पहले थोड़ा सेट होंगे यह कर रहुल वाला रोल है नहीं है लेगा ठीक है कम से कम रन बाद में मार रहा है बिल्कुल और नंबर पांच पर रिंकु सिंग रिंकु सिंग जिनको पूरे वर्ड कप में मौका नहीं मिला शिवमदूबे की वज़ा से वह ब म्ढुबे टीम में आएं चाहे ना आए कोई आए कोई ना आए लेकन रिंकू सिंह मेरे हैल से पर्मनेंट फिक्स्चर रहेंगे इस तीम का और नों ने बनाया थे लेदे के रिंकू सिंह इस इसकी performance के हिसाब से बात करते हैं तो टीम इंडिया में जितने match खेला उसकी performance के हिसाब से बात करते हैं तब भी यह आदमी कैसे प्लेइंग 11 में नहीं था यह तो एक जांच का विशह सीविए प्लेइंग 11 नहीं आप पूरा स्कॉर्ड गई पंदरा का अभी उसके बाहर क्यों थे सोचिए इंडिया के लिए बढ़िया रेकॉर्ड है लेकिन आइप अच्छा नहीं गया था तो ब पहले दो मैचेस के लिए उन्होंने भेज दिया है जिते शर्मा को जिते शर्मा साही सुदर्शन और हर्शेत राना यह तीन प्लेयर्स पहुचे है यह मुझे हर्शेत राना को प्लेंग 11 में रखना है चाहिए कैसे मर्जी रखो दो चार बंदे मार के आए वह बड़ा मज मैच में उसे खिलाओ और फिर वह मैच में विकेट लेने के बाद वो करें सेंड़ अफ दे सस्पेंड हो जा फिर रुक है मैं तो अगले मैच में था ही नहीं तो उम सस्पेंड करके दो लेकिन यहां अपर ऐसा लगदा है कि दुरूफ जुरेल शायद बाजी माल लेंगे विकेट कीपर यह जिते शर्मा भी बुरे ऑप्शन नहीं है ऐसे देखा जाये तो कैसी बाते कर रहे हो अगर आप मैं तो सिर्फ स्टैट्स की बात कर रहा हूं यह IPL तो उनका अच्छा गया ही नहीं उससे पहले जितने भी उनको मौके मिले टीम इंडिया में वह भी भु किया जाएगा मुझे लगता है कि कर लो कोई टेंजन नहीं है और उसके बार दोनों अच्छे हैं कीपर दोनों अच्छे हैं लेकिन नंबर साथ पर वाशिंग्टन सुन्दर अब मैं इस खिलाडी के लिए मेरे को ना इस खिलाडी मैं चाहता हूं कि यार यह सक्सेस्फुल हो यह खिलाडी इस खिलाडी ने वो जो गाबा की जो विक्ट्री थी ना उस विक्ट्री में लोग रिशपंत की बात करते हैं और बाकी सब लोगों की बात होती है लेकिन कहीं ना कहीं मुझे ऐसा सा लगता है कि वाशिंग्टन सुन्दर का भी जो रोल था उसको अंदेख चल रहा है तो इस वजह से इनका पूरा अगर यह फॉर्म में भी आया इंडिया के लिए अच्छा करा लेकिन रेगुलर नहीं हो पारें टीम इंडिया के लिए और बार इंजरी से वापस आते हैं फिर अपनी फॉर्म तलाश ते हैं फिर यह फॉर्म में आते हैं और जब इस वह फॉर्म का भी इस वह सकता है लेकिन मैं दिल से जाता हूं कि वाशिंग्टन सुंदर बढ़िया सुंदर परफॉर्मेंस दे और क्योंकि लास्ट टाइम इनकी बढ़िया परफॉर्मेंस यो इंडिया के लिए आई थी वो न्यूजिलेंड में आई थी जब इंडिय न्यूजिलेंड टोर कर रही थी और वहां पर न्यूजिलेंड के घोड़े खोलने में इस भाई साब का बहुत तगड़ा हाथ था लेकिन उसके बाद वाशिंग्टन सुंदर को मौका भी नहीं दिया गया कहीं ना कहीं ये मैं एक ग्रज रखता हूं टीम मैनेजमेंट से पर क्योंकि टीम इंडिया ने वर्ड कुप जीत लिया है तो सारे खूंद माप होगा है। को प्याओ की तरह पानी प्लाओंगा लेकिन रवी विश्णोई T20 के नंबर वन रैंक्ड बोलर भी रह चुके हैं तो कहीं न कहीं टेम इंडिया को उस चीज का फायदा उठाना चाहिए पर बाकी T20 रैंक्स में कौन मानता है वो तो रिजवान भी रह चुके हैं बावराजम रह चुके हैं क्या कल लो इन रैंक्स का नंबर वन तो ये पाकिसान की पूरी टीम रह चुके है ऐसी रैंकिंग से क्या फायदा है चौट तू यह वाला वो चल्वन हम इनकी रैंकिंग का क्या लेना देना पर फिर उसके बाद नंबर 9, 10, 11 पर तीन फास्ट बोलर और यहां नहीं नहीं चीक रहते हैं तो इसका नाम था शिवम दूबे और वह भी 11 रन का नहीं सचाही है कि शिवम दूबे घडिया बोलिंग कर रहे थे वहां पर बाकी नेट्स में बढ़िया बोलिंग कर रहे थे खलील भी आवेश भी और उसके लाबा मुझे लगता है मुक कर देखा हम ने सुर्या के उपर भी डॉॐट किया था ना है लेकिन बंदेने सब्सक्राइन लोगे सभाज कीरा का यादोस्तों अबर अड कर नहें शाल जाए बाहर निया चलंज ने उसापगर चैलें किया होगीस डिया फिलाउगए के खिलाफ टीम इंडिया की पहले T20 पे प्लेंग 11 जल्दी से कॉमेंट्स में लिख दीजिए बाकी इस वीडियो में अभी के लिए इतना ही मेरा नाम है चैनल स्तोगी मैं अभी शेख में चंदा और आप देख रहे हैं जी स्विच